Hello guys, welcome to my channel. मैं हूं रवि और आज अपने सामने खड़ी है tata की ऑल new harrier और ये हैशटैग dark edition है, पर dark एडिशन में भी थोड़ा सा झोल है। ये थोड़ा जीटी लाइन वाइब देने के लिए dark एडिशन में रेड वाला वेरिएंट है, जिसमें कि आप लोगों को ग्रिल में एक छोटा सा स्पॉट देखने को मिलता है रेड कलर का, जो कि सिग्निफाई करता है कि ये रेड कलर है और इसका interior भी आपको रेड कलर का देखने को मिल जाता है। और नॉर्मल हैशटैग dark वेरिएंट से इसको थोड़ा सा अलग बनाने के लिए इसमें छोटी मोटी जगह पे रेड कलर के स्पॉट्स देके रखे हैं। फिर अगर फ्रंट प्रोफाइल की बात करें तो यहाँ पे आंखों की तरह दिखने वाली डीआरएल मिल जाती है अपन लोगों को, जो कि दूसरी साइड पे भी सेम ही मिलती है। फिर इनके बीचों बीच ग्रिल मिल जाती है और उसके बीचों बीच अपन लोगों को tata का लोगो मिल जाता है पियानो ब्लैक फिनिश में, और यहाँ पे ग्रिल भी पियानो ब्लैक फिनिश में है। ग्रिल के अंदर अपन लोगों को रेडिएटर देखने को मिल जाता है और फिर ग्रिल में एक रेड कलर का स्पॉट देके रखा हुआ है, जिससे कि पता चल जाता है हैशटैग dark में ये रेड वाला वेरिएंट है। और अगर अपन नीचे तरफ जाएं तो यहाँ पे अपन लोगों को इसकी हेडलाइट्स देखने को मिल जाती है, जो कि प्रोजेक्टर एलईडी है, पर साइड में लो बीम के लिए इसमें हेलोजन बल्ब देके रखा है। फिर नीचे अपन लोगों को टर्निंग फॉग लैंप्स मिल जाते हैं, जो कि गाड़ी जैसे ही टर्न होगी, स्टीयरिंग जिस साइड टर्न होगा उस साइड जल जाएगा। और दूसरी साइड भी अपन लोग को वही सेम चीज मिल जाती है। और जस्ट tata के लोगों के नीचे अपन लोगों को इसका फ्रंट वाला camera भी देखने को मिल जाता है। और फिर नीचे नंबर प्लेट की जगह देखने को मिल जाती है। और भाई बड़ा घोड़ा है, इसीलिए इसके अंदर अपन लोग को बड़ा रेडिएटर भी देखने को मिल जाता है, जिससे कहीं ना कहीं जल्दी कूलिंग हो जाए गाड़ी की। नो डाउट भाई फ्रंट से तो बिल्कुल बीस्ट वाले लुक्स आ रहे हैं। बात कर लेते हैं साइड लुक्स की, तो साइड में अपन लोगों को सबसे पहले इसके अंदर देखने को मिल जाता है हैशटैग dark रेड वाला वेरिएंट की बैजिंग। नॉर्मल वाले में ब्लैक कलर का हैशटैग dark लिखा होता है, बट इसमें रेड वाला है तो इसलिए रेड कलर से हैशटैग dark लिखा है। फिर अपन लोगों को इसके अंदर इसका टायर देखने को मिल जाता है, जिसका साइज बहुत ही ज्यादा तगड़ा है और इस टायर की प्रोफाइल है दो सौ पैंतीस साठ आर अठारह, मतलब कि ये टायर है 18 इंचेस का। और ये टायर अपन लोगों को डायमंड कट अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं और इस अलॉय व्हील के अंदर अपन लोग को डिस्क ब्रेक भी ऑफर हो जाते हैं। रेड कलर से इसके कैलिपर्स पेंटेड है और चारों टायर में अपन लोगों को इसके डिस्क ब्रेक्स देखने को मिल जाते हैं। और फिर अपन लोग को इसमें ये ORVM देखने को मिल जाता है, जो कि ऑटोमेटिकली इलेक्ट्रिकल एडजस्टेबल है और इस ORVM के बीच में अपन लोग को ये इंडिकेटर की लाइन की स्ट्रिप भी देखने को मिल जाती है। और फिर अपन लोगों को इसकी जस्ट ORVM के नीचे इसका camera देखने को मिल जाता है, जो कि ये कंफर्म कर देता है कि इस गाड़ी के अंदर अपन लोग को 360 डिग्री व्यू भी देखने को मिल जाता है। मतलब कि गाड़ी के अंदर बैठे-बैठे गाड़ी के चारों तरफ आप लोग देख सकते हो, फिर चाहे बात हो ऊपर नीचे की, लेफ्ट राइट की या फिर किसी भी साइड की। यहाँ पे आप लोग को आगे से पीछे तक पूरा ग्लास देखने को मिल जाता है, जो कि गाड़ी को बहुत अच्छा लुक प्रोवाइड कर रहा है। फिर पीछे जाएं तो भाई ये देखो यार, इसकी टेल लाइट कितनी प्यारी टेल लाइट लग रही है इसके अंदर। और फिर अगर अपन ऊपर देखें तो यहाँ पे अपन लोगों को इसका ये लंबा चौड़ा सा स्पॉइलर देखने को मिल जाता है और स्पॉइलर से जस्ट कनेक्टेड साइड पे अपन लोगों को harrier की बैजिंग देखने को मिल जाती है, जहां पे harrier लिखा हुआ है। और अगेन ये इस साइड भी अपन लोग को इसकी टेल लाइट देखने को मिल जाती है। यहाँ पे पूरी ये एलईडी की स्ट्रिप देके रखी है, इंडिकेटर वगैरह की जगह देके रखी है। नीचे यहाँ पे अपन लोग को नंबर प्लेट की जगह और उसकी लाइट्स ऊपर अपन लोग को देखने को मिल जाती है, जिससे कि नंबर प्लेट पढ़ी जा सके।
फिर अगेन यहाँ tata का लोगो देखने को मिल जाता है, बिल्कुल ही पियानो ब्लैक फिनिश में ब्लैक, नीचे थ्री डी टेक्सचर में harrier लिखा हुआ है, harrier की बैजिंग मिल जाती है। और फिर अगर अपन लोग बात करें, थोड़ा सा नीचे जाएं तो यहाँ पे अपन लोग को इसके रिफ्लेक्टर्स देखने को मिल जाते हैं, बम्पर से जस्ट कनेक्टेड इसके रिफ्लेक्टर्स हैं। पीछे अपन लोग को दो पार्किंग सेंसर्स देखने को मिल जाते हैं, एक इस साइड और एक इस साइड। हालांकि चार पार्किंग सेंसर्स आने चाहिए थे पर इसमें दो ही पार्किंग सेंसर्स हैं। और भाई लुक्स की बात करें ना तो नो डाउट भाई गाड़ी बहुत ही ज्यादा बल्कि लुक प्रोवाइड करती है। यहाँ पे साइड पे अपन लोग को इसका फ्यूल टैंक मिल जाता है 50 लीटर की कैपेसिटी के साथ। और फिर भाई यहाँ ग्लास पे ये चीज नोटिस करो, ये टैग है tata ने लगाया है। tata को कंप्लीट हो चुके हैं 25 इयर्स और उसमें इसने सेल कर दिया है 50 लैक्स कार, मतलब कि 1998 से लेके 2023 तक 50 लैक्स कार tata की पूरी सेल हो चुकी है अभी तक, जो कि डेफिनेटली एक ब्रांड के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज्यादा बड़ा अचीवमेंट अपन लोग को देखने को मिल जाता है। और भाई इस गाड़ी के अंदर आप लोगों को एडास भी ऑफर किया जाता है, एडवांस ड्राइवर असिस्टेंट सिस्टम, वो भी लेवल 2 का। ADAS safety point of view के हिसाब से बहुत अच्छी चीज है। इसके अंदर अपन लोग को कुछ features मिल जाते हैं जैसे कि साइन रिकॉग्नाइजेशन, ऑटो ब्रेक और कुछ इस टाइप के features. फिर साइड में बात करें तो वाइपर मिल जाते हैं जो कि बहुत ही ज्यादा अच्छी क्वालिटी के हैं। तो गाइस चलो अब मैं आप लोग को tata की एक बहुत ही ज्यादा अतरंगी चीज बताता हूँ जो कि शायद ही कोई कंपनी करती होगी। सामने वाली विंडशील्ड में आप लोग को कुछ भी देखने को नहीं मिलता है, बट जब आप पीछे वाली विंडशील्ड की तरफ जाओगे तो यहाँ पे आप लोग ये चीज नोटिस करोगे कि यहाँ पे शेर टाइप के कुछ बने हुए हैं, तीन शेर बने हुए हैं, एक शेर और दो उसके बच्चे। तो अब हालांकि इसका मतलब तो कुछ भी नहीं निकल रहा, बट हाँ डिजाइन के हिसाब से भाई बहुत अच्छी चीज़ की है। ऊपर बैजिंग मिल जाती है वोकल फॉर लोकल, जो कि बिल्कुल सही बात है भाई, इंडिया की कंपनी है, सपोर्ट करो, फुल सपोर्ट करो। वोकल फॉर लोकल के नीचे अपन लोग को यहाँ डिफॉगर्स देखने को मिल जाते हैं, रेड कलर के डिफॉगर, और डिफॉगर के साथ में अपन लोगों को यहाँ पे वाइपर भी देखने को मिल जाता है। तो दोनों चीजें एक साथ दे दी, जो कि बहुत ही ज्यादा अच्छी बात है। फिर बढ़ते हैं अपन कार के interior की तरफ। तो भाई जब पहली नजर आप कार के interior पे मारोगे ना, आप लोगों को कुछ ब्लैक एंड रेड कलर की मिक्स थीम देखने को मिलेगी, जो कि एक साथ कॉम्बिनेशन में बहुत ही ज्यादा प्यारा लुक प्रोवाइड कर रही है। और ये हैशटैग डार्क वेरिएंट रेड वाला है, इसलिए इसके अंदर आप लोगों को रेड कलर की सीट्स देखने को मिल जाती हैं और बाकी जितने भी है वाइट ब्लैक कलर की कॉम्बिनेशन में मिल जाता है। और ये जो सीट है फ्रंट वाली, दोनों वेंटिलेटेड सीट्स है, मतलब कि अंदर से हवा आती है, तो आप लोगों को कभी पीछे पीठ पे या कहीं पे भी पसीना नहीं आएगा। एसी सामने से चलेंगे और अंदर से सीट भी हवा देगी। और फिर बात करें ड्राइवर वाली सीट की, ये आप लोग को सिक्स वेज में एडजस्टेबल मिल जाती है, मतलब आगे पीछे लेफ्ट राइट ऊपर नीचे, तो इस टाइप से ये ड्राइवर सीट आप लोग को सिक्स वेज में एडजस्टेबल मिल जाती है। और थ्री मेमोरी फंक्शन के साथ मिलती है, मतलब कि तीन बंदे इसको सीट को सेट कर सकते हैं और जैसे आएंगे वन टू थ्री पे दबाएंगे और उस हिसाब से सीट अपने आप सेट हो जाएगी, जिसके की बटन्स कुछ यहाँ पे आप लोग को प्रोवाइड करके रखे गए हैं। और ये ड्राइवर और को पैसेंजर वाली सीट इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल है, मतलब कि बटन को ऊपर नीचे या फिर साइड लेफ्ट राइट करना है और आप लोग की सीट मूव करेगी, कोई भी आप लोगों को लीवर खींचने की सरदर्दी नहीं पालनी है। और इस वाले हैशटैग डार्क रेड वाले वेरिएंट की बात करें तो इसका स्टीयरिंग व्हील आप लोगों को kind of a decent and बहुत ही ज़्यादा प्रीटी स्टीयरिंग व्हील देखने को मिल जाता है, जिसकी स्टिचिंग बहुत ही ज़्यादा अच्छी की गई है। फिर उसके बाद बात करें तो इसके बीचों बीच आप लोग को tata का लोगो देखने को मिल जाता है। पियानो ब्लैक कलर की कुछ फिनिश है दे के रखी है थोड़ी बहुत। फिर नीचे भी अपन लोग को थोड़ी बहुत पियानो ब्लैक फिनिश देखने को मिल जाती है। साइड में अपन लोग को कंट्रोल्स देखने को मिल जाते हैं, mode up down, volume up down, call mute वगैरह इन सब के नॉर्मल बटन देखने को मिल जाते हैं। एंड इस साइड भी अपन लोग को वही सेम कुछ नॉर्मल बटन देखने को मिल जाते हैं। और फिर सामने की तरफ देखें तो अपन लोगों को एक 17.78 सेंटीमीटर का डिजिटल TFT इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देखने को मिल जाता है, जिसमें कि कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन अपन लोग को पता चल जाती है। जैसे कि यहाँ पे अपन लोगों को इसकी स्पीड के लिए ये ग्राफ दे के रखा है, जो कि इसकी स्पीड बताता है, अभी जीरो किलोमीटर पर आवर दिखा रही है। साइड में इसका आरपीएम दिखाता है और इस साइड इसकी फ्यूल कैपेसिटी और ऊपर अपन लोगों को टेम्परेचर भी शो कर देता है। और कुछ बेसिक फीचर्स जैसे कि कौन से मोड पे है और ट्रिप की इन्फो, सेटिंग्स वगैरह, कुछ इस टाइप के बेसिक फीचर्स। और फिर वही नॉर्मल सभी की तरह यहाँ पे साइड में अपन लोगों को लाइट वगैरह के कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं और इस साइड वाइपर वगैरह के कंट्रोल अपन लोग को देखने को मिल जाते हैं। और फिर यहाँ पे बीचों बीच इसका इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिल जाता है, जिसमें कि सबसे पहले तो आ जाती है अपनी ये टच स्क्रीन, जो कि अपन लोग को मिल जाती है 26.03 सेंटीमीटर। और बेसिकली इस गाड़ी के अंदर इंफोटेनमेंट सिस्टम और म्यूजिक सिस्टम वगैरह हरमन कंपनी का शो किया गया है। और इस इंफोटेनमेंट सिस्टम के अंदर आप लोगों को एप्पल कारप्ले और एंड्रॉइड ऑटो दोनों का सपोर्ट मिल जाता है। वहीं इसके 360 डिग्री के कैमरे कुछ इस टाइप के दिखते हैं, जिनकी क्वालिटी बहुत खराब भी नहीं है और बहुत अच्छी भी नहीं है। डिसेंट क्वालिटी आप लोग को इसमें देखने को मिल जाती है, जिसको कि सिंपली नीचे आप एक बटन के थ्रू एक्सेस कर सकते हो। फिर बात करें तो नीचे अपन को यहाँ पे इसके एसी देखने को मिल जाते हैं, जो कि बहुत अच्छी कूलिंग कर देते हैं। यहाँ नॉर्मल कुछ हजार्ड लाइट के स्विच और कुछ नॉर्मल स्विचेज हैं और उसके नीचे अपने को एसी का टेम्परेचर कंट्रोल देखने को मिल जाता है, एसी ऑन ऑफ का स्विच मिल जाता है और कुछ नॉर्मल बेसिक फीचर्स और कंट्रोल्स मिल जाते हैं। और फिर उससे नीचे अपन लोग को यहाँ पे देखने को मिल जाता है इसका गियर नॉब, जिसमें पार्क, न्यूट्रल, ड्राइव और रिवर्स मोड मिल जाता है और मैनुअल में शिफ्ट ऊपर नीचे कर सकते हो। यहाँ पे एक फीचर अपन लोग को और मिल जाता है, इसमें अपन लोग को वायरलेस चार्जर देखने को मिल जाता है, जो कि इस वाले अपन लोग को सेक्शन में मिल जाता है। फ़ोन रख के आप इजीली चार्ज कर सकते हो। यहाँ तीन मोड मिल जाता है। ये एक तो है इसका वेट मोड, जो कि बारिश में आपकी गाड़ी ज़्यादा फिसलती नहीं है, उसमें ये आप वेट मोड लगा सकते हो। और अगर किसी झटके वाले रोड पे चल रहे हो, गड्ढे वाले पे, तो ये आप रॉक मोड लगा सकते हो, जिससे कि आपकी गाड़ी में के सस्पेंशन थोड़े से इम्प्रूव हो जाएंगे, इनहेंस हो जाएंगे, तो कोई आपको गड्ढों में भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। फिर अगर अपन लोग बात करें तो यहाँ पे जो पियानो ब्लैक फिनिश के बगल में ये जो अपन लोग को दे के रखा है 360 डिग्री कैमरे वाला बटन, इससे आप अपने 360 डिग्री कैमरे को एक्सेस कर सकते हो। हिल क्लाइंब कंट्रोल आप लोग को यहाँ पे मिल जाता है। पीछे अपन लोग को इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक यहाँ पे कंपनी ऑफर कर देती है, जो कि बहुत ही ज़्यादा अच्छी बात है। मतलब कि इस इलेक्ट्रॉनिक पार्क वाले लीवर में आप लोग को कोई भी वो लीवर खींचने कोई भी झमेला नहीं पालना पड़ेगा। पीछे आप लोग तीन कप होल्डर मिल जाते हैं, यहाँ पे पीछे थ्री कप होल्डर्स हैं और जस्ट उसके पीछे आर्म रेस्ट देखने को मिल जाती है, जिसके अंदर कुछ स्पेस है और 12 वोल्ट का एक सॉकेट है और एक ए टाइप पोर्ट है और एक सी टाइप पोर्ट है, जो कि नॉर्मल आप अपने आईफोन को भी चार्ज कर सकते हो और एक नॉर्मल एंड्रॉयड को भी चार्ज कर सकते हो, दोनों का ख्याल रखा हुआ है। फिर अगर बात करें यार, ये जो स्पेस है ये अंदर डिसेंट डिसेंट सी देके रखी है, ज़्यादा भी नहीं है कम भी नहीं है। आर्म रेस्ट पे बहुत ज़्यादा अच्छा मटीरियल का यूज़ किया गया है। ऊपर अपन लोग को I R V M इसका ऑटोमेटिक चेंज, क्लाइमेट चेंज का ये मिल जाता है, I R V M अपन लोग को देखने को मिल जाता है, जो कि डे नाइट पे आराम से इलेक्ट्रॉनिकली ऑटोमेटिकली चेंज हो जाता है। फिर यहाँ पे अपन लोग को ये धूप से मिलने का मिल जाता है, पर यहाँ पे अपन लोग को कोई नहीं मिलता।
मिरर,
डेफिनेटली को पैसेंजर साइज अपन लोग देखने को मिल जाता है।
मिरर।
और यहाँ पे साइड में इसके दो हेलोजन बल्ब भी देके रखे हैं जो कि फेस को ग्लो कर देंगे। ऊपर यहाँ पे इसकी एलईडी देखने को मिल जाती है, अंदर की लाइट देखने को मिल जाती है जो कि दो हैं। पर आप लोग इसमें एक चीज़ को मिस करोगे, वो है सनग्लास होल्डर। यहाँ पे आप लोग को कोई भी सनग्लास होल्डर देखने को नहीं मिलता है। और ये यहाँ पे इसके कंट्रोल्स है, कुछ बहुत ही ज़्यादा बड़ी साइज की पैनारोमिक सनरूफ के कंट्रोल्स है। ये तीन स्विचेस बेसिकली दे के रखे हैं, इनसे आप अपनी सनरूफ को खोल सकते हो, बंद कर सकते हो, कर्टन खोलना है तो कर्टन खोल सकते हो, सनरूफ को थोड़ी ऊपर करनी है ऊपर कर सकते हो, और अगर पूरी खोलनी है तो आप पूरी भी खोल सकते हो इन तीन स्विचेस की हेल्प से। और यहाँ पे बैठने के बाद इतने बड़े और लंबे चौड़े साइज का डैशबोर्ड अपन लोग इसका देख सकते हैं। और अगर सामने लुक्स की बात करें तो पूरा बोनट अपन लोग को विजिबल हो जाता है, जो कि काइंड ऑफ अ बहुत अच्छी फीलिंग प्रोवाइड कर देता है। फिर यहाँ पे अपन लोग को इसका एक एसी देखने को मिल जाता है, साइड में यहाँ पे दो एसी और को पैसेंजर के लिए उसके लिए अलग एसी, और ये क्लाइमेट कंट्रोल एसी है। यहाँ पे I R V M के अपन लोग को इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल्स भी देखने को मिल जाते हैं, जिससे कि आप अपने I R V M को अपने अकॉर्डिंग, अपनी नीड्स के अकॉर्डिंग सेट कर सकते हो। आगे हम लोग इसके म्यूजिक सिस्टम की बात करें तो इसके अंदर आप लोग को हरमन का म्यूजिक सिस्टम मिलता है विद जे बी एल के ट्विटर्स। आप लोगों को चार तो स्पीकर्स मिल जाते हैं हर गेट पे, और हर पिलर पे अपन लोगों को चार ट्विटर देखने को मिल जाता है, और बेस के लिए एक्स्ट्रा एक सब वूफर भी प्रोवाइड है। tata सेफ्टी में कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करता, इसलिए अपन लोग को इसमें सिक्स एयरबैग्स मिल जाता है, स्टीयरिंग पे एक को पैसेंजर साइड और बाकी पिलर्स पे आगे वाले, और फिर पीछे बात करें तो पीछे अपन लोग को कर्टन एयरबैग्स देखने को मिल जाते हैं। अगर आप ड्राइवर सीट की बात करोगे तो आप लोगों को कोई भी ग्रैब हैंडल देखने को नहीं मिलता, आप लोग को को पैसेंजर साइड और पीछे वाली सीट्स पे देखने को जरूर से मिलता है, जो कि एक सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से बहुत ही अच्छी चीज है। और भाई लोग फिर बात करेंगे ड्राइवर के कंफर्ट की, तो भाई मेरे को नहीं लगता इस गाड़ी में ड्राइवर को कोई भी कंफर्ट की कमी फील होने वाली है। पहली बात तो सीट अपन लोग को यहाँ पे वेंटिलेटेड मिल जाती है, यहाँ पे स्विच आप लोग देख ही सकते हो, इलेक्ट्रॉनिक एडजस्टेबल अपन लोग को सीट मिल जाती है। और भाई सबसे मेन चीज़ तो यहाँ पे वेंटिलेटेड सीट होने के बाद भी सीट्स बहुत ही अच्छी तरीके से कुशनिंग की गई है सीट की। फिर चाहे आप थाई सपोर्ट की बात करो या पीछे बैक सपोर्ट की बात करो, अपन लोग को हर चीज़ बिल्कुल अच्छी कंफर्ट में मिल जाती है।
लेग रूम भी अपन लोग को इसमें बहुत ही ज़्यादा तगड़ा देखने को मिल जाता है। और फिर यहाँ पे बात करें साइड में, अंदर के साइड दबा के यहाँ पे यूएसबी टाइप का सपोर्ट देके रखा है, जिससे कि आप अपना फ़ोन यहाँ से भी चार्ज कर सकते हो अगर आपका फ़ोन वायरलेस चार्जिंग को सपोर्ट नहीं करता है। फिर अगर अपन यहाँ पे साइड में को पैसेंजर साइड देखेंगे, अपन लोग को ग्लव बॉक्स देखने को मिल जाता है, जिसमें कि अंदर लाइट भी प्रोवाइड की गई है एंड डॉक्यूमेंट्स के लिए अलग से सेपरेट जगह भी प्रोवाइड की गई है। और फिर यहाँ पे अगर साइड डोर की तरफ बढ़ेंगे, यहाँ पे अपन लोग को बहुत ही मैसिव एक हैंडल देखने को मिल जाता है। फिर अपन लोग को डोर लॉक अनलॉक करने का हैंडल देखने को मिल जाता है। और फिर यहाँ पे जो पियानो ब्लैक फिनिश देके रखी है विद रेड कॉम्बिनेशन, बहुत ही अच्छी प्रीमियम लुक प्रोवाइड कर रही है इस गाड़ी को। यहाँ पे इसके एज यूजुअल नॉर्मल अपने डोर अनलॉक लॉक करने के हैंडल देखने को मिल जाते हैं। नीचे अपन लोग को विंडोज़ का कंट्रोल मिल जाते हैं, चारों विंडोज़ का कंट्रोल। इसको भी पियानो ब्लैक फिनिश कर देते तो और अच्छा लुक आता। नीचे अपन लोग को बॉटल होल्डर देखने को मिल जाता है और थोड़ा सा स्पेस भी यहाँ पे प्रोवाइडेड है। यहाँ पे ये पियानो ब्लैक स्ट्रिप बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लग रही है। इसके ऊपर इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन दे के रखा हुआ है। तो ओवरऑल फ्रंट में तो इसमें कुछ इतनी ही चीज़ें थी। अब देखते हैं रियर सीट्स में कैसा कंफर्ट है और कहाँ पे अपन लोग को सेफ्टी और फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। और यार यहाँ पे एक चीज़ और नोटिस करो, डोर को खोलती अपन लोग को यहाँ पे एक रेड लाइट जलती हुई दिखाई दे जाती है, जो कि पीछे वाले बंदे को भी दिखाई दे जाएगी और बता देगी कि भाई कुछ रेड लाइट जल रही है। नीचे अपन लोग को नॉर्मल लाइट देखने को मिल जाती है जो कि अंधेरे में काम आ जाएगी। भाई इससे पता चल जाता है tata सेफ्टी में कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करता, क्योंकि ये चीज़ सेफ्टी पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से बहुत तगड़ी चीज़ है। देन यहाँ पे पीछे की सीट्स की तरफ अपन लोग आ गए हैं और भाई यहाँ पे भाई बहुत अच्छा कंफर्ट, तो भाई मुझे बहुत अच्छा कंफर्ट लग रहा है। यहाँ पे थाई सपोर्ट भी ठीक ठाक देखने को मिल गया, सामने नी रूम भी अपन लोगों को इनफ ही देखने को मिल गया। फिर उसके बाद अगर अपन देखेंगे सामने वाली सीट को अगर हम लोग बिल्कुल पीछे कर देते हैं तो अपन लोगों को इसमें कितना स्पेस देखने को मिलता है। तो जब सामने वाली सीट बिल्कुल पीछे रहती है तो अपन लोगों को फिर भी इनफ नी रूम स्पेस देखने को मिल जाता है, हेड रूम भी अपन लोग को इसमें इनफ देखने को मिल जाता है। यहाँ सामने वाली सीट के यहाँ पे अपन लोग को मैगजीन होल्डर भी प्रोवाइडेड किया गया है। फिर उसके बाद यहाँ पे अपन लोग को छोटी सी स्पेस देखने को मिल जाती है। पर यार यहाँ पे कोई भी अपन लोग को एसी प्रोवाइड नहीं है। अब ऐसा क्यों? क्योंकि नीचे अपन लोग को यहाँ पे ये पोर्ट्स मिल जाते हैं चार्जिंग करने के लिए। तो अब इसका एसी यहाँ पे नहीं है तो कहाँ पे है बताता हूँ, पर पहले ये देख लो। यहाँ पे आप लोगों को इसके हेडरेस्ट भी अपन लोग को एडजस्टेबल देखने को मिल जाते हैं, आगे वाले भी और पीछे वाले भी, दोनों के दोनों एडजस्टेबल देखने को मिल जाते हैं। फिर बीच में बात करें तो अपन लोगों को ये आर्मरेस्ट देखने को मिल जाती है और इसी के बीच में अपन लोगों को ये कप होल्डर्स भी देखने को मिल जाते हैं, जो कि बहुत ही अच्छी फिनिशिंग देके रखी हुई है। बीच में अपन लोग को चाइल्ड के लिए भी अपन लोग को यहाँ पे सीट बेल्ट प्रोवाइडेड है, जो बीच में बंदा बैठेगा उसके लिए भी सीट बेल्ट यहाँ पे प्रोवाइडेड की गई है। फिर अगर उसके अलावा बात करें अपन लोग तो अगर आप यहाँ नीचे की तरफ बीच में थोड़ा सा देखोगे तो यार बम्प यार यहाँ पे ऑब्वियस यार थोड़ा सा ज़्यादा बम्प है बाकी गाड़ियों के कंपैरिजन में।
और अगर कोई बंदा या कोई चाइल्ड अगर बीच में बैठता है तो उसको दोनों साइड पैर करके बैठने पड़ेंगे, वो बीच में पैर नहीं कर सकता है। यहाँ डोर पे अपन लोगों को यहाँ पे JBL का ट्विटर मिल जाता है और फिर उसके बाद यहाँ पे एसी नहीं दिया, वो एसी यहाँ पिलर पे आप लोगों को प्रोवाइडेड है, जिससे कि सारी की सारी कूलिंग सीधे के सीधे आप लोगों के तक आए, बीच से कहीं पे भी नहीं जाए। नीचे अपन लोगों को यहाँ पे स्पीकर सिस्टम मिल जाता है, यहाँ पे थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है, बॉटल होल्डर मिल जाता है नीचे। ऊपर अपन लोगों को यहाँ पे ये विंडो अप डाउन करने के लिए स्विच मिल जाता है। फिर यहाँ पे अपन लोगों को एज यूजुअल डोर अनलॉक वो लॉक करने के लिए ऊपर अपन लोगों को ग्रैब हैंडल देखने को मिल जाता है। उसके साइड में एक एलईडी लाइट भी देखने को मिल जाती है, जो कि बहुत अच्छी चीज़ है। और फिर यहाँ पे जैसे ही इसकी सनरूफ को ओपन करते हैं, अपन लोगों के सामने ये एक छोटा सा कर्टन ओपन हो जाता है और उसी के नीचे अपन लोग को देखने को मिलता है इसके रबर, इसकी सनरूफ का रबर जो कि ठीक ठाक तरीके से ग्लू से चिपकाया हुआ है। फिर यहाँ पे साइड में अगर अपन लोग देखते हैं तो अपन लोगों को कोई भी कंपोनेंट्स यहाँ से विजिबल नहीं होता, जैसे कि कई गाड़ियों में यहाँ से स्पीकर विजिबल रहता है तो वो केस अपनी harrier के अंदर नहीं है, जो कि बहुत अच्छी बात है। अगर सनरूफ से आपको कुछ विजिबल है तो वो है सिर्फ और सिर्फ सनरूफ का मैकेनिज्म। और बात करें सनरूफ से निकलने की तो आप बिल्कुल इजीली और कंफर्टेबली निकल सकते हो और दो लोग आसानी से ऊपर निकल सकते हो। अब बढ़ते हैं गाड़ी की बूट की तरफ। तो यहाँ पे अगर आप लोगों को बूट को अनलॉक करना है तो सिंपली से आप जाके इस बटन से बूट को एक्सेस कर सकते हो। जैसे ही दबाओगे tata के नीचे आप लोगों को बटन मिल जाएगा, जैसे आप इसको दबाओगे आपकी बूट अनलॉक हो जाएगी और आप बूट को एक्सेस कर सकते हो। बूट खोलते ही सबसे पहले तो आप देखोगे भाई बहुत ही ज़्यादा मैसिव साइज़ के आप लोगों को बूट इसके अंदर देखने को मिल जाती है और इसकी बूट साइज़ है 425 लीटर भाई, जो कि बहुत ही ज़्यादा है। यहाँ इस साइड आप लोग को इसका सबवूफर देखने को मिल जाता है, दूसरी साइड कोई भी प्लेसमेंट नहीं की गई है, बट दूसरी साइड आप लोगों को बूट लैंप जरूर से यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, जो कि बहुत अच्छी बात है। और फिर ये जो बूट को कवर करने के लिए यहाँ पे ऊपर ट्रे देके रखी है, आप इसके ऊपर मैक्स वेट कैरी कर सकते हो टू केजीज तक, वरना फिर ये शायद नीचे दब सकती है। फिर यहाँ पे नॉर्मल कुछ एक्सेसरीज देती है tata. और इसके नीचे बात करें तो अंदर आप लोगों को ये कवर देखने को मिल जाता है। और अगर कवर के सामने वाले कवर की बात करें तो यहाँ पे आप लोगों को स्टेपनी टूल वगैरह, टायर प्रेशर के लिए, एयर वगैरह के लिए आप लोग को ये सब नॉर्मल बेसिक टूल्स देखने को मिल जाते हैं। अब बात करें कि यहाँ पे इसका स्पेयर व्हील कहाँ पे देके रखा है, तो गाड़ी के नीचे की साइड अपन लोगों को इसका स्पेयर व्हील देखने को मिल जाता है। ये इसका स्पेयर व्हील है। और भाई अगर कभी आप लोगों का कैंपिंग करने का मूड बन गया और आप लोग सिर्फ दो बंदे हो तो भाई आप लोग अपना चलता फिरता घर भी लेके चल सकते हो, क्योंकि आप लोग सिंपली से ये रेयर वाली सीट्स को फोल्ड करोगे और जैसे ये पीछे वाली सीट्स फोल्ड होंगी और अल्टीमेट साइज़ का यहाँ पे आप लोगों को boot space देखने को मिल जाएगा, जिसमें कि आप एक सिंपली एक गत्ता लगाओगे और आपका चलता फिरता बेड बोल लो, घर बोल लो, वो 101% तरीके से बन के तैयार हो जाएगा। और इसमें बिल्कुल मतलब हेडरूम भी आप लोगों को इनफ मिल जाता है, तो ज़्यादा कोई परेशानी भी नहीं होने वाली है। और बूट्स में अपन लोगों को यहाँ पे ये सिस्टम हाइड्रोलिक का सिस्टम देखने को मिल जाता है, जो कि बूट को ऊपर की तरफ पुल कर देता है। और फिर उसके बाद यहाँ पे पीछे की तरफ अगर अपन लोग देखेंगे तो अपन लोगों को बहुत ही अच्छी क्वालिटी का यहाँ पे जो भी मटीरियल है वो बहुत अच्छी क्वालिटी का मटेरियल यहाँ पे यूज़ करके रखा है। और फिर अगर आप लोगों को यहाँ पे सामने बोनट ओपन करना है तो नीचे आप लोग को ये लीवर देखने को मिलेगा, इसको सिंपली लीवर को दम से खींचना और सामने आप लोगों का बोनट एक टाइप में अनलॉक हो जाएगा। फिर अंदर जाके फिंगर्स डाल के नीचे से लीवर को प्रेस करने के बाद ऊपर की तरफ पुल कर देना है और ये अपना बोनट इसका ओपन हो जाएगा। तो गाइस वैसे तो harrier का बोनट बहुत ही ज़्यादा हैवी है, बट फिर भी इसके अंदर आप लोगों को ये डंडा देखने को मिलता है, कोई भी हाइड्रोलिक्स ऑफर नहीं किए गए हैं। फिर अगर इसके स्पेक्स की बात करें तो इसके अंदर आप लोगों को four cylinder in line two litre का रायोटेक इंजन देखने को मिल जाता है, जो कि डिस्प्लेस करता है 1956 सीसी और ये व्हीकल प्रोड्यूस करती है 168 bhp and 350 newton metre का टॉर्क, जो कि आई थिंक इस गाड़ी के लिए इनफ है। और इसके अंदर अपन लोगों को बी एस सिक्स इंजन देखने को मिल जाता है with front wheel drive. Guys ये फ्रंट व्हील ड्राइव है, फिर भी ये बहुत ही ज़्यादा तगड़ी ऑफ रोडिंग कर लेती है। ऑफ रोडिंग में फ्रंट व्हील ड्राइव होने के बाद भी आप लोगों को कोई कमी महसूस नहीं होने देगी ये गाड़ी। अब आप लोग इसके बोनेट बंद होने की आवाज़ सुनो, तब तो आप लोगों को पता चल ही जाएगा भाई कितना हैवी बोनेट है इसके अंदर। अब होपफुली इसकी आवाज़ सुनकर तो आप लोगों को पता लग ही गया होगा इसके अंदर कितना भारी भरकम बोनट है और कितनी तगड़ी बिल्ड क्वालिटी है। एंड एन कैप की तरफ से इस बीस्ट को फोर स्टार सेफ्टी रेटिंग मिली है, जो कि गुड होता है। अब बात कर लेते हैं इस बीस्ट की प्राइसिंग की। तो ex showroom इस बीस्ट की प्राइस होने वाली है 24.06 लाख रुपीस एंड वहीं ऑन रोड इसकी प्राइस होने वाली है 28.78 लाख रुपीस। तो अगर आप भी 25 टू 30 लैक्स के बीच में एक ऑफ रोडिंग एसयूवी ढूंढ रहे हो तो आप harrier को एक बार के लिए देख सकते हो, ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। पर भाई देखोगे कहाँ पे? तो अगर आप लोगों को भी Tata harrier देखनी है या बुक करानी है तो आप लोग चंबल मोटर्स पर आ सकते हो। और अगर आप Kota के आसपास के रीजन वाले हो तो आप इंडस्ट्रियल एरिया वाले चंबल मोटर्स पर आ सकते हो। बट अगर आप कहीं बाहर रहते हो तो आप लोग अपने नियरेस्ट चंबल मोटर पर विजिट करके गाड़ी की टेस्ट ड्राइव लेके, संतुष्टि लेके आप अपनी गाड़ी ले सकते हो। एंड इस वीडियो में मैं स्पेशली थैंक्स करना चाहूँगा चंबल मोटर्स का, जिन्होंने मुझे ये Tata harrier प्रोवाइड करवाई थी। वैसे ये थी आज अपने पास tata की तरफ से आने वाली harrier. आप में से कितने लोगों को ये एसयूवी पसंद है जल्दी से जाके कमेंट्स में बताओ। और आज के इस वाले वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक फुल मौज काटो।